Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. आप हमारे चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाकर सभी cooking and baking class classes की सभी रेसिपियां आसान तरीके से एकदम फ्री देख सकते हैं। आज हम फिर से एक और Recipe Chinese class की आपके साथ शेयर करने आए हैं, जिसका नाम है मंचूरियन। आप हमारी इस Recipe से मंचूरियन ग्रेवी या फिर ड्राई मंचूरियन, कोई सा भी मंचूरियन बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए समय को ध्यान में रखते हुए Recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं मंचूरियन के लिए कोफ्ता बनाकर तैयार करूंगी। कोफ्ता बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एकदम बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। इसके बाद मैं ले रही हूँ एकदम बारीक कटी हुई गाजर। इसके बाद मैं ले रही हूँ एकदम बारीक कटी हुई प्याज। सब्जियाँ लेने के बाद अब मैं ले रही हूँ नमक। नमक को सब्जी में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। नमक के अच्छे तरीके से मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए रखा छोड़ूंगी, जिससे सब्जियों में जो पानी होगा वह पानी अलग हो जाए। फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट हो गए, सब्जियों ने अपना पानी छोड़ दिया है। अब मैं इन सब्जियों को निचोड़कर सब्जी का पानी अलग करूंगी। सब्जियां आपसे जितनी टाइटली निचड़ सकती हैं उतना ही सब्जियों को निचोड़ना है। सब्जियों का पानी अलग करने के बाद आपको अपने इस सब्जी के पानी को फेंकना नहीं है। जब हम इन सब्जी से कोफ्ता का बैटर बनाकर तैयार करेंगे, हमें पानी की आवश्यकता पड़ेगी, तो मैं इस पानी को कोफ्ता बैटर में डालूंगी। इस पानी को यूज करने से कोफ्ते में और भी अच्छा फ्लेवर बनकर आएगा। अब हम कोफ्ता बनाने के लिए सब्जियों में डाल रहे हैं बारीक कटा हुआ अदरक। इसके बाद मैं ले रही हूँ बारीक कटा हुआ लहसुन। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसके बाद मैं ले रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। अब मैं ले रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर आपको नमक कम लेना है क्योंकि हमने सब्जियों का पानी अलग करने के लिए इसमें नमक मिलाया था। आप मंचूरियन का कोफ्ता बनाने के लिए ले सकते हैं Maggi cube. Maggi cube optional में आप इसको डाल सकते हैं या फिर इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आप मैगी क्यूब डाल रहे हैं तो आपको अपने कोफ्ता के बैटर में नमक बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि मैगी क्यूब में पहले से ही काफ़ी मात्रा में नमक होता है। मैं यहाँ पर मैगी क्यूब को स्किप कर रही हूँ। मैं आपको यहाँ पर सिंपल तरीके से मंचूरियन बनाना बता रही हूँ। अब मैं इन सभी इंग्रेडिएंट को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मैदा। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। मैदा और कॉर्नफ्लोर को और सभी इंग्रेडिएंट के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हमारे कोफ्ते का बैटर बहुत ज़्यादा ड्राई है, मैं इसमें पानी डालूंगी। पानी डालने के लिए मैं ले रही हूँ सब्जी का निचड़ा हुआ पानी। इससे हमारे कोफ्ता में अच्छा फ्लेवर बनकर आएगा। जितने पानी की आपको आवश्यकता पड़ेगी उतना ही पानी आपको इसमें डालना है। पानी आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिक्स करना है। ये देखिए, हमने अपने कोफ्ता के बैटर में सब्जी का पानी सारा मिला दिया है। आपके कोफ्ते के बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि आपके कोफ्ते के बैटर की बॉल्स आसानी से बनकर तैयार हो जाए। आपके कोफ्ते का बैटर न तो बहुत ज़्यादा लूज और न ही बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए। बैटर की कंसिस्टेंसी देखने के लिए आपको बैटर में से एक छोटी सी बॉल्स बनाकर देखनी है। अगर आपके बैटर के बॉल्स की शेप सही बनकर आ रही है तो इसका मतलब आपके बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको कोफ्ते का बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। अगर आपके कोफ्ते का बैटर ज़्यादा पतला हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा और कॉर्नफ्लोर मिला सकते हैं। अब मैं मंचूरियन बनाने के लिए इस बैटर में से कोफ्ते के लिए छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर तैयार करूँगी।
ये देखिए फ्रेंड, हमारी सभी कोफ्ते की बॉल्स बनकर तैयार हो गई हैं। हमारे कोफ्ते की बॉल्स न तो बहुत ज़्यादा हार्ड है और न ही बहुत ज़्यादा लूज है। अब मैं इनको डीप फ्राई करके इनके कोफ्ते बनाकर तैयार करूँगी। कोफ्ता बनाने के लिए तेल गर्म हो गया। अब मैं सभी कोफ्ते की बॉल्स को तेल में डाल रही हूँ। यहाँ पर आपको गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। बॉल्स को कढ़ाई में डालने के बाद अब मैं इसको लाइट गोल्डन होने तक डीप फ्राई करूँगी। ये देखिए, डीप फ्राई करने के बाद हमारी कोफ्ते की बॉल्स लाइट गोल्डन हो गई हैं। आपको अपने कोफ्ते की बॉल्स को बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। यहाँ पर हमारा कोफ्ता बनकर तैयार हो गया है। कोफ्ते को प्लेट में रखने से पहले मैंने प्लेट के ऊपर नैपकिन रख लिया है। कोफ्ते में जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वह सब नैपकिन पर आ जाएगा। ये देखिए, आपको इस तरीके से अपने कोफ्ते का कलर लाइट गोल्डन रखना है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। कोफ्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ ऑयल। ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ लहसुन। अगर आप जैन मंचूरियन बनाना चाहते हैं, जहाँ जहाँ हमने लहसुन डाला है वहाँ पर आपको लहसुन को स्किप करना है। लहसुन के बाद मैं ले रही हूँ बारीक कटा हुआ अदरक। अदरक और लहसुन को सोटे करना है। अब मैं ले रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को अदरक और लहसुन के साथ हल्का सा रोस्ट करना है। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है। जब आपका लहसुन लाइट गोल्डन हो जाए तब आपको इसमें डालनी है बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को आधा मिनट के लिए हल्का सा रोस्ट करना है। प्याज के लाइट रोस्ट हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ छोटे छोटे स्लाइस में कटी हुई शिमला मिर्च। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ स्लाइस में कटी हुई प्याज। अब मैं इन सब्जियों को हाई फ्लेम पर आधा से एक मिनट के लिए रोस्ट करूँगी। हाई फ्लेम पर सब्जियाँ रोस्ट हो गई हैं। सब्जियों के रोस्ट हो जाने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है। अब मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर का बैटर बनाने के लिए मैं ले रही हूँ पानी। पानी को मैं कॉर्नफ्लोर में डाल रही हूँ। कॉर्नफ्लोर और पानी को आपस में मिक्स करके इस बैटर को कढ़ाई में डालना है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ सोया सॉस। इसके बाद मैं ले रही हूँ विनेगर। इसके बाद मैं ले रही हूँ ग्रीन चिली सॉस। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिली सॉस। इन सभी सॉस को और सभी इंग्रेडिएंट के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम लो रखनी है। यहाँ पर डालना है स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर नमक आपको बहुत कम लेना है क्योंकि सॉस में भी नमक होता है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। नमक और काली मिर्च के पाउडर को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पानी आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे आपको ग्रेवी रखनी है वैसा ही पानी डालना है। आप अपनी ग्रेवी के टेस्ट को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें डाल सकते हैं मैगी क्यूब। अगर आप ग्रेवी में मैगी क्यूब डाल रहे हैं तो आपको अपनी ग्रेवी में नमक नहीं डालना, क्योंकि सॉस और मैगी क्यूब इन सब में नमक बहुत ज़्यादा होता है। मैं यहाँ पर आपको सिंपल तरीके से टेस्टी टेस्टी ग्रेवी बनाना बता रही हूँ, इसलिए मैं मैगी क्यूब को स्किप कर रही हूँ। ग्रेवी के बन जाने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी कोफ्ता। ये देखिए, आपको हमारे कोफ्ते का टेक्सचर दिखाई देगा कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आपके कोफ्ते सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे तो आपकी मंचूरियन भी टेस्ट में और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होएगी। कोफ्ते को ग्रेवी में डालने के बाद कोफ्ते को ग्रेवी को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। पानी आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, आपको अपने मंचूरियन में जैसी ग्रेवी रखनी है उतना ही पानी डालना है।
अगर आप ज़्यादा ग्रेवी का मंचूरियन खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर पानी और डाल सकते हैं। फ्रेंड, कोफ्ते को ग्रेवी में मिक्स करने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैं इसकी प्लेटिंग करूँगी। मंचूरियन को प्लेट में करने के बाद आप इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए डाल सकते हैं स्प्रिंग ओनियन। अगर आप स्प्रिंग ओनियन को स्किप करना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं गार्निशिंग के लिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया। फ्रेंड, Chinese Class में यहाँ पर हमने और भी Recipe शेयर की है, वे सब Recipe आप हमारे चैनल पर जाकर Chinese Class में देख सकते हैं। आपको हमारी Chinese Class में सभी रेसिपियाँ इंटरेस्टिंग लगने वाली है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा टेस्टी टेस्टी मंचूरियन बनकर तैयार है, जो आपको टेस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। आपको हमारी Recipe से मंचूरियन का टेस्ट एकदम मार्केट जैसा दिखाई देगा। फ्रेंड, अगर आपको Chinese Class में Manchurian Gravy की Recipe पसंद आई है तो प्लीज़ इस Recipe की वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली Recipe की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। मंचूरियन की Recipe को देखने के बाद अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो इस वीडियो के नीचे देखे कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट्स को शेयर कर सकते हैं। Chinese Class में Manchurian Gravy की Recipe को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस क्लास की आने वाली एक और न्यू Recipe हम आपके साथ जल्द ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.